yoga guru भी मौजूद हैं। मैं रवि व्योम शंकर झा आपका रुख करना चाहूंगी और ये कुछ आसन आपको बताएं, कुछ जरूरी बातें योग के बारे में बताएं। उससे पहले दो तीन लाइनें इनके बारे में जो कीर्तिमान इन्होंने हासिल किए हैं जो किसी के नाम अब तक नहीं है। वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है जल योग में 24 आवर्स का। साथ ही शीर्षासन जो कि आसनों का राजा है, तीन घंटे का ये वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम किया है और ऐसे ही कई रिकॉर्ड हैं जो इन्होंने अपने नाम किया है। इधर रवनीश व्यास जो कि yoga guru हैं, वत्स, माफ कीजिएगा, रवनीश वत्स जी जो कि yoga guru हैं, पूर्व राष्ट्रपति प्रणब दा के वो यो, उनको योग करा चुके हैं, yoga guru रह चुके हैं और इन्होंने भी कई कीर्तिमान अपने नाम किए हैं। रवि व्योम जी, मैं आपसे योग के बारे में दो चार लाइनों में सबसे पहले मैं जानना चाहूंगी, क्योंकि कई कीर्तिमान आपने अपने नाम किए हैं और साथ ही कुछ योगासन जो बहुत जरूरी हैं आज के समय में।
देखिए, जीवन को योग, योग एक संतुलित जीवन शैली है जिसमें हम विराटता, चरित्र निर्माण करते हैं। चरित्र निर्माण के साथ साथ जब तक आप चरित्र निर्माण नहीं करेंगे तब तक राष्ट्र का निर्माण नहीं होगा। तो जरूरी है कि चरित्र निर्माण करें, उसके लिए योग है। और योग हमें मेंटल पीस देता है। और इसके लिए जैसे भ्रामरी प्राणायाम है, आजकल स्ट्रेस देख रहे हैं जो कितने, हर एक जगह स्ट्रेस का दौर है। आप लोग भी काम करते हैं तो वर्कआउट काफ़ी ज़्यादा रहता है, जो ऑफिस में रहते हैं कई सारे, तो उनके लिए अंगूठे को कान से बंद करेंगे पूरे, और पूरे जो उंगलियां, बाकी के उंगलियां पूरे आंख पे रहेगी और लंबी सांस भरेंगे और ओम का उच्चारण करेंगे या ओम। ये ऐसे, ये भ्रामरी प्राणायाम है। और ये भ्रामरी प्राणायाम आपको मेंटल, जो आज मेंटल देख रहे हैं कितना डिसऑर्डर चल रहा है, आप कहीं पर सोचते हैं कुछ, एक समय चित्त वृत्ति, योग में कहा गया चित्त वृत्ति निरोध, मतलब एक समय एक चीज को आप पुश करें, एक चीज पर फोकस करें, ये केवल योग में ही संभव है। और योग आपके जीवन शैली को बढ़ाता है, आपको शिखरस्थ तक पहुंचाता है, आपके विचार, आप में इम्यून सिस्टम की बात करते हैं, इसके लिए कपालभाति आज बहुत जरूरी है कि कपालभाति आप करें। इसको प्राणायाम भी कहते हैं और ऐसे भी प्रक्रिया क्रिया भी कहते हैं। इसमें सांस को बाहर छोड़ना है, पेट अंदर, खिंचाव नहीं रहे, कोई खिंचाव नहीं रहे, मन में हमेशा प्रसन्नता रहे। और योग सबको जोड़ता है, योग जुड़ने का है, आत्मा को परमात्मा से कनेक्ट करते हैं, ये योग है। योग प्रसन्नता है।
बिल्कुल रवि व्योम जी, ये आपने बहुत बड़ी बात कही है, मैं इसको कोट भी करना चाहूंगी, क्योंकि जो योग है वाकई में जोड़ता है। जब आप योग शुरू करते हैं तो इसका खुद में खुद कनेक्शन परमात्मा से जुड़ जाता है और साथ ही जब ओम का उच्चारण आप करते हैं तो एक सकारात्मक ऊर्जा हमारे अंदर भर जाती है। और आज हमारी कोशिश भी यही है कि सकारात्मक सकारात्मक ऊर्जा का जो संचार है वो और ज्यादा हमारे भीतर बढ़े। अब मैं रवनीश वत्सी आपका रुख करना चाहूंगी क्योंकि आप तो प्रणब दा को योग करा चुके हैं, कई कीर्तिमान आपने भी हासिल किए हैं। तो दो बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, एक तो कोरोना काल में हमें अपना इम्यून सिस्टम स्ट्रांग करना है, इस पर जोर दिया जा रहा है। दूसरा, स्ट्रेस को दूर भगाना है, कैसे करें?
जी जी, स्ट्रेस देखिए, अवसाद, चिंता, ये सारी स्थिति बनती क्यों है और कैसे बनती है? कहते हैं कि जिस तरह की परिस्थिति आपकी तैयार होती जाती है वैसे ही मनस्थिति भी तैयार हो जाती है। तो मनस्थिति और परिस्थिति दोनों को सामंजस्य बिठाए, कैसे बिठा सकते हैं, उसके लिए सबसे अच्छा माना जाता है प्राणायाम, क्योंकि प्राणायाम एकमात्र ऐसा साधन है जिसके माध्यम से हम अपनी श्वसन शक्ति का विस्तार करते हैं और ऑक्सीजन का प्रवाह जितना रोम रोम को, जितने हमारे अंग प्रत्यंग को अच्छी तरीके से मिलेगा, उतना ही जल्दी अवसाद से, चिंता से बिल्कुल बाहर आ सकता है। स्ट्रेस बस्टर का सबसे अच्छा उपाय है वो है प्राणायाम में नाड़ी शोधन प्राणायाम, क्योंकि नाड़ी शोधन प्राणायाम के अंदर जब हम करते हैं तो उसमें हम लंबी गहरी सांस लेते हैं। वह जब हम सांस को ग्रहण करते हैं तो वो हमारी उससे लंग्स कैपेसिटी इंप्रूव होती है, और लंग्स कैपेसिटी जब इंप्रूव होती है तो हमारी सोचने और समझने की जो क्षमता है उसमें भी बढ़ोतरी होने लगती है। क्योंकि हमारी कहते हैं कि कुछ भी कार्य करते हैं उसका सीधा असर हमारे किसके ऊपर, क्रिएटिविटी के ऊपर पड़ता है, रचनात्मक क्षमता के ऊपर पड़ता है। सो रचनात्मक क्षमता को भी बढ़ाना है तो उसके लिए सबसे अच्छा प्राणायाम है। उसके बाद हम कुछ आसन कहते हैं कि आसन क्या करता है हमारे शरीर के लिए, तो आसन हमारे शरीर की मालिश करता है। और आसन भी बहुत सारे ऐसे आसन हैं, जैसे शशांक आसन है, भुजंग आसन है, गौमुख आसन है। ये सारे आसन जो खास करके हैं वह स्ट्रेस बस्टर का काम करता है। और सबसे प्रमुख है आज के समय में स्ट्रेस से भी ज़्यादा है, वो है हमारी इम्यूनिटी पावर। आज कोरोना काल में आप देखिए पूरी दुनिया त्रस्त है उसमें, और जो योग करते हैं वो मस्त हैं, क्योंकि योग जो करते हैं उनकी इम्यूनिटी पावर कई गुना बढ़ा रहता है। और योग में जैसे कि सर्वांगासन है, पश्चिमोत्तानासन है, चक्रासन है, उष्ट्रासन है, शीर्षासन है, ये सारे आसन मैं करके भी दिखाऊंगा। ये सारे आसन बहुत ही ज़्यादा उपयोगी माने जाते हैं हमारे अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता को कई गुना बढ़ाने के लिए। जैसे कि सर्वांगासन माना जाता है कि सभी अंगों की मालिश करता है। यह एक ऐसा आसन है जिसमें हमारे लंग्स कैपेसिटी हो, चाहे आपकी बैक हो, चाहे कॉन्स्टिपेशन हो। अब माना जाता है बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं वो चाहते हैं कि हमारी टमी जो है बिल्कुल अंदर होनी चाहिए, कॉन्स्टिपेशन। आज देखिए।